हेलो फ्रेंट्स, माइ नेम इस राहूल व्यास and I am educator at study express So today I came with a new chapter, इस chapter का नाम है syllogism Reasoning का बहुत important chapter रहिए और इसमें सबसे important चीज होती है Venn Diagrams, तो आईए सबसे पहले हम Venn Diagrams बनाना सीखते है Venn Diagrams के सारे से आप इसके concepts clear करें ताकि आप easily सारे exams में syllogism के जो भी questions आते हैं उनको crack कर सके, तो आईए आगे बढ़ते हैं सबसे पहले हम Venn Diagrams बनाना सीखते हैं जैसे ही यहाँ पर कुछ example मैंने दिया है आप देखें sum ARB, अब इस sum ARB को हम कैसे draw करेंगे आईए देखते हैं, तो सबसे पहले काम करो एक A का circle create करो और एक B का circle create करो टीके, अब A का circle create हो चुक है और B का circle create हो चुक है इन ड़नों का relation क्या बोला है sum का relation होना चाहिए तो sum का relation हम कैसे create करते हैं A के diagram को और B के diagram को आपस मैंसे जोड दो अब यह जो middle portion जो create हुआ है यहाँ पे, जो common space है यहाँ पे, इस middle portion को हम लोग बोलते हैं sum, clear everybody, तो sum का diagram हम कैसे draw करते हैं, आपने अभी यह सीखा, अब आगे बरते हैं, all का diagram create करते हैं, तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो, all, a, r, b लिखा हुआ है, अब इसको all के diagram को हम कै कैसे create करते हैं, all के diagram create करने के लिए same, पहले एक a का circle create करो, फिर एक b का circle create करो, अब इन दोनों के बीच में relation कैसा है, friends, relation all का है, और all के बाद क्या लिखा हुआ है, all, a, r, b, यानि कि सारे a जो है, वो b के अंदर जाएंगे, तो सारे a को b के अंदर कैसे लिके जाएंगे, य a, r, b, अब no a, r, b को हम कैसे create करते हैं, पहले एक a का circle create करो, फिर एक b का circle create करो, अब इन दोनों के बीच में relation कैसा, friends, relation no का है, no यानि कि कोई भी relation नहीं होगा, यानि कि a का b के साथ कोई relation नहीं होगा, नहीं sum का relation होगा, नहीं all का relation होगा, तो sum भी नहीं होगा, all भी नहीं का कोई भी relation नहीं है तो when diagrams कैसे create करते हैं friends ये हमने अभी सीखा अब आगे बढ़ते हैं type 1 के questions में सबसे बहले मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि कितने types के syllogisms के question होते हैं जैसागे आप यहाँ देख सकते हो type 1 को मैं कहता हूं some all type 2 को हम कहते हैं no conclusion type 3 को हम कहते हैं possibility type 4 को हम कहते हैं some not और type 5 को कहते हैं reverse syllogisms ये सारे types होते हैं syllogisms के understood